प्रसार भारती के मुख्य कारिकर्य अधिकारी शर्शी शेकर वेंपटी ने आकाश्वानी और दूरदर्शन में तक्नीकी नवोनमेश को बढ़ावा दिये जाने की जरुवत पर जोर दिया है। DD News के साथ खास बाचित के दरान CEO प्रसार भारती ने DD Freedish को एक अच्छे मिसाल बताया है। देश में अकेले रेडियो या टीवी सर्वेस थे। पर आज के इन्वार्मेंट में जहां इतने सारे चैनल्स हैं, इतना सारा कॉंपेटिशन है और डिजिटल टेकनोलोजी जिस तरह से बदल रही हैं कंजूमर हैबिट्स को। यह बहुत ही इंपोर्टन हो जाता है DD को और आर को कि वो टेकनोलोजी इन्वेशन लाए और नए तरीके से यूवर्स के साथ लिसनर्स के साथ कनेक्ट करें तो यह बहुत ही इंपोर्टन कॉंक्लेव है अलसो हमारा जो वर्कफोस है वो अगले पांच दस साल में काफी लोग रिटायर होने वाले हैं तो हमें नए है यह हर दिन का चालेंग्ज और यह अच्छा मिशाल है कि किस तरह से हम अपने पॉबिक रिस्पोंसिबिलिटी इसको डिस्चार्च करें और वायबिल भी रहें तो इसके जो बेस प्राक्टिसेश इसके जो लेसंज है हम अन्य हमारे जो एरिया जो अपरेशन जहें वहां भी लेके रहे हैं प्रजार भारती की तरफ से अभी तक क्या-क्या कदम उठाए गए हैं और किस तरह से एक नए भविश्य की तरफ आगे बढ़ रहे हैं बैतर एक्जांपल डीडी न्यूस है जो अब हाई डेफिनेशन पर भी उपलब्द है यूट्यूब पर मिलियन प्लस सब्सक्राइबर्स हो चुके हैं अब भी काफी पॉपिलर है इसी तरह से हम आई टी सिस्टम्स लानेंगे हर जगे हमारे प्रोक्यूर्मेंट हो हमारे इंटरनल ऑपरेशन्स हो एचार ऑपरेशन्स हो तो यह एक बार टेक्नोलोजी और प्लाटफॉर्म बेस्ट हो जाए त आप इस तरह से आगे बढ़ा जा रहा है कौन कौन सी चीज़ें जिनको आप देखते हैं कि गर्व करने लाए बड़े चीज़ों से नहीं होगा चोटे चीज़ों से होगा कि हम हर जो छोटा काम करते हैं उसमें वी शूट टेक प्राइट शूट ब्रिंग काल्चर और एक्सेलेंस एंड क्वालिटी एंड चैलेंज जर्स जब यह सारे चोटे-चोटे चीज़े सब मिलकर एक बहुती बड़ा इंपक्ट हो जाएगा उनका लास्ट कुशन आपने कहा था कि रीसेंट हिस्ट्री में थ्री स्टेप्स उठाए गए हैं डिजिटल इंडिया स्टा इससे क्या होगा कि इंडिया में जो भी ब्रॉड कास्टिंग टेक्नॉलजी है वो स्टेट अफ दिया बहुत ही जल्दी बन सकता है इसमें इंपोर्ट करने की जरुद नहीं होगे क्योंकि यह लोकली अवेलेबल होगा अट यह सेम टाइम यह ग्लोबल स्टेंडर्स का हो दिशा में और नए अनमेशन की दिशा में आगे बढ़ा जा सके कामरमन कुल्दीप शर्मा के साथ रमातियागी डीडी न्यूस है रबॉड